Hello TGT Experience, स्वागत है आपका आज के हमारी इस वीडियो में HSSC TGT Results 2023 and its Process देखे इस पार हमारा आज का वीडियो रहेगा, बने रहेगा अंत तक बहुत important information इसमें मैं आपके लिए लेकर आया हूँ देखे, सबसे पहले मैं क्या कहना चाता हूँ बहुत से experience को इस बात से एतराज है कि आप प्रत्यासियों को यह कहकर डरा रहे हो कि documents की जाच बड़ी ही बारीकी से हो रही है देखे students, मैं भी आपकी तरह हर्यानवी हूँ और मुझे वो बात, ऐसी बात सुनकर, मुझे वो बात याद आती है जो हर्यानवी में कहते हैं कि टाकर वाला उंट पहले अड़ाव है आप समझ गए होगे, कहते हैं कि documents को manually check किया जा रहा है कोई software की मदद नहीं ली जा रही है मतलब मैं नहीं कह रहा हूँ, यह बोल रही है भाई कोई documents गलत होगा, तो उसको तो check किया ही जाएगा यह बात आप क्यों नहीं हजम कर पा रहे हैं मैं आपको बताना चाहता हूँ, कि हर aspirant यह चाहता है कि सब कुछ जो बोलने वाला YouTuber है, वो मेरे अनुसार बोले कैसे हो सकता है, मैं तो यह मानता हूँ, कि जो गलत है उसको अलग किया जाए, उसको short किया जाए, जो गलत है वो गलत है, और जो सही है, वो सही है नेक्स देखिए, नेक्स वीडियो में क्या है, जो documents UGC approved university का नहीं होगा, या fraud होगा, वही तो check किया जाएगा आप देखिए, जिस पे हमें doubt नहीं है, उसको check क्यों करेंगे, तो HSSC वही तो कर रही है, और manually जो document आपने upload किये है, और बाद में जो आपने DV में जमा किये है, उनमें समानता है या नहीं, ये भी तो check होगा, और ये check कैसे होगा, ये भी मैं आपको बताता हूँ, कि ये check ऐसे होगा, देखिए, कहने का भी प्राई यह है, कि जिन विद्यार्थियों ने थोड़ा बहुत error correct करके दिये हैं, यानि documents DV में, बाद वाली म आपको गुस्सा क्यों आ रहा है, आप देखिए, प्रोसेस सल रही है, रिजल्ट भी आएगा, ज्यादा दिन नहीं है, एक महीना ही तो लगेगा, आ जाएगा, देखते जाएगा, आप सब कुछ होगा, लेकिन समय अनुसार होगा, यही भी आपको देखना होगा, जो documents, वो चाहें, किसी भी university का है, यदि आयोग को doubtful लगेगा, तो उसकी सत्यता की जांस तो होगी, no doubt, यह सभी को पता है, अब वो चाहे phone call पर हो, या software से हो, उससे कोई फरक परने वाला नहीं है, आपको दर्द क्यों है, ऐसे प्रत्यासी भी होते हैं, जिसका एक document गलत हो, या ज्यादा भी, या सारे भी, बस डरना तो उनी को है, वही तो मैं कहा रहा हूँ है, कि टाकर वाला उट पहले अर्डाव है, तो इसलिए, चिंता किसी को करने की आउशकता क्यों है, ये आप सोचेंगे, नेक्स्ट, अब जाच ऐसे नहीं, ऐसे हो रही है, इस बात से कता ही फरक नहीं परता, पर भाई, किसी भाई को लगता है कि documents चेक नहीं हो रहे हैं, सब पेले जा रहे हैं, यानि ऐसे वैसे documents पेले जा रहे हैं, और पेलक नहीं है, नेक्स देखिए, अब रही बात result की, तो result को तो आना ही पड़ेगा, आना ही पड़ेगा, क्योंकि सरकार की भी मजबूरी है, नहीं तो लुटिया अच्छी तरह से एक दम डूबेगी, देखिए, मैं कहता हूं, सपस्ट कहता हूं, कि result आना ही है, आना पड़ेग थोड़ा लेट हो जाएगा, लेकिन आएगा, और जल्दी ही आएगा, अब जल्दी जल्दी सभी कारिये हो रहे हैं, और केस भी साथ-साथ चल रहे हैं, आप क्यों चिंता करते हैं, आप अगर सही है, नो प्रोब्लम, अगर आप गलत है, तो लुटिया, किसी की भी डूब हैं, आज वो जमाना नीरा, हर एक दूसरे को, एक दूसरे के बारे में पता है, कि वो क्या है, और उसने क्या क्या किया है, नेक्स्ट हम आते हैं, चोबिस अगस्त के बाद, डीवी प्रोसेस पूरी होने के साथी रिजल्द की तयारी की प्रोसेस, एचससी दवारा पूरी पर किरिया से फ्री होने के बाद, और भी तेजी से शुरू कर दी गई है, क्योंकि अब सारा कार ये केवल एचससी को ही कंप्लीट करना है, जो एस्पीरेंस है, उन्होंने अपना काम कर दिया है, जो जो गलत है, उसको आप निकाल लिए, जो सही है, उसको आप ले मैं बार-बार ये बातें आपको बता रहा हूं, और मेरा एस्पीरेंस बार-बार मुझे ये भी बोल रहे हैं, कि सर एक वीडियो पर टेक दिन एक वीडियो जरूर डाला करो, मैं नहीं चाहता, लेकिन फिर भी दो दिन बाद मैं वीडियो, बलके दो दिन बीच में इलूजन हैं, उनको दूर करने की कोशिस कर रहा हूं, आज के वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर आपसे मिलता हूं, कब तक के लिए, टाटा, बाई बाई, बाई